नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. मकर राशि वालों, कब होगा शनि की साढ़े साती का अंत और वक्री शनि 18 सितंबर तक आपको क्या देंगे, आज हम ये बतलाने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, 18 सितंबर तक शनिदेव वक्री रहेंगे। पूरे चार महीने 18 दिनों के लिए वक्री हुए हैं और केतु देव भी साथ में रहेंगे। आपको तो पता ही है, राहु और केतु दोनों ही वक्री ही चलते हैं और शनिदेव वक्री हो चुके हैं। अब जब दो ग्रह वक्री होकर एक साथ चलेंगे, एक ही राशि में रहेंगे, एक ही खाने में रहेंगे, तब क्या होगा? क्या होगा जीवन में आपके? और मकर राशि वालों, केतु का तो कोई अपना प्रभाव होता नहीं है, ये भी आपको पता है। तो शनि के साथ बैठकर शनि का ही बल लेकर चलेंगे। शनि और केतु की युति धनु राशि धनु लग्न में है और यहाँ पर शनि केतु एक साथ रहना बहुत ही बड़ा दुर्घटना कहें, विस्फोट कहें, बहुत डेंजरस स्थिति होती है। तो ऐसे में आप मकर राशि वालों के जीवन में क्या होगा? आपके बारहवें भाव में शनि केतु की युति बन रही है और बारहवां भाव किस चीज का होता है? केस, मुकदमा, पुलिस, कोर्ट, कचहरी, टेंशन, बीमारियां, खर्चा। आपको हम डरा नहीं रहे, सावधान कह रहे हैं। आपके ऊपर शुरुआती अवस्था की साढ़े साती है, पाँच साल अभी और सहने हैं, लेकिन पाँच साल परेशानियां नहीं आएंगी। पर ये जो समय है ना, यहाँ पर विपरीत राजयोग भी बन रहा है। ऐसा नहीं है किसी परेशानी ही है, विपरीत राजयोग। और विपरीत राजयोग में पैसा खूब आता है, ये भी आपको पता है। तो इसका मतलब इस समय आपको 18 सितंबर तक पैसे बहुत आएंगे। आप जो भी कार्य करते हैं, व्यापारी हैं, जॉब करते हैं, धन तो आएगा ही। आप खेती गृहस्थी करते हैं, किसानी करते हैं, जो भी काम करते हैं, पैसा आएगा, पर खर्च भी कराएगा। इसलिए संभल के रहें। पैसा आता है तो भूमि भवन में इन्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों, ये युति थोड़ी सी हानिकारक भी है और वैसे भी जब विपरीत राजयोग बनता है तो पैसा तो आता है, पर स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां देता है। अब यहाँ पे दोनों ही चीजें हैं। आपको करना क्या है, वाहन चलाने के समय सावधान रहिए और कहीं भी वाद विवाद में ना पड़े, बिना मतलब के झगड़े लड़ाइयों में ना पड़े और पुलिस केस मुकदमों से दूर रहें। उपाय के तौर पर रोज शाम में शनि चालीसा का पाठ करें।
हर मंगलवार शनिवार को हनुमान जी को मनाएं, यानी हनुमान जी की आराधना करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी को चोला अर्पित करें, बूंदी का प्रसाद वितरित करें। हनुमान जी प्रसन्न होंगे तो शनिदेव भी कृपा बरसाएंगे अपना, क्योंकि हनुमान जी के भक्त पर शनिदेव कभी कुदृष्टि डालते ही नहीं है। दूसरी बात, आप रोज नहाने के बाद केसर या हल्दी का तिलक खुद के माथे पर लगाइए, केतु देव भी आपके ऊपर कृपा बरसाने लगेंगे। तो दोस्तों, पैसा बहुत आएगा, जो भी काम करते हैं दिल से कीजिए, अपना 200% दीजिए। ये समय बहुत उत्तम है, सर्वोत्तम है, सिर्फ आपको फायदे उठाने हैं इस मौके के। और विपरीत राज्यों में तो हमने कहा तीन गुना तो पैसा आएगा ही, क्योंकि ये दोनों युति या तो तीन गुना धन देगा या तो तीन गुना लॉस करेगा। तो आपके लिए धन तो दे रहा है, लेकिन चोट चपेट, एक्सीडेंट, मुकदमों से बचना है। और धन आए तो कहीं इन्वेस्ट कीजिएगा, बिना मतलब के खर्च नहीं कीजिएगा, बचिएगा, क्योंकि खर्च होने की भी संभावना बनती है। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर आपके जीवन में ऐसा कुछ हो रहा है तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।